सब्सक्राइब करें मेरी channel study with Deepa Saini को और इसके साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिसके चलते आप मेरी सभी वीडियोस को देख सकें।
हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। गाइस, आज जो आप पढ़ने जा रहे हो वो आपके पीजीटी ज्योग्राफी के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है और कई बार टीजीटी से भी एक छोटा सा क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है। तो all student PGT, TGT and NET जो ज्योग्राफी की अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो वो आज की क्लास उनके लिए बेस्ट होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। तो आज की क्लास में हम Geomorphology का एक सिद्धांत, एक थ्योरी है। थ्योरी का नाम है एक रूपता, एकरूपतावाद का सिद्धांत, एकरूपतावाद का सिद्धांत। तो आज हम जो करने जा रहे हैं वो है हमारा एकरूपतावाद का सिद्धांत। थ्योरी है, फेमस थ्योरी है किसकी? Geomorphology की। तो ये जो थ्योरी दी थी, सबसे पहले तो आपको यही पता होना चाहिए कि एकरूपतावाद का सिद्धांत किसने दिया। देखो हम पूरा डिटेल से पढ़ेंगे, पर पहले किसने दिया, क्यों दिया, क्या नीड थी, तो ये सारे क्वेश्चंस जो उठते हैं उनको थोड़ा शांत कर लिया जाए। तो सबसे पहले एकरूपतावाद का जो सिद्धांत देने वाली महान हस्ती थी उनका नाम था जेम्स हटन। जेम्स हटन महोदय। जेम्स हटन महोदय ने सत्रह सौ पिचासी में, 1785 में एकरूपतावाद का सिद्धांत दिया था। समझ गए? तो किसने दिया था? जेम्स हटन महोदय ने सत्रह सौ पिचासी में एकरूपतावाद का सिद्धांत दिया था। जेम्स हटन एक फेमस भूगर्भ शास्त्री थे, यानी पृथ्वी के जियोलॉजिस्ट कह सकते हो आप। तो एक फेमस स्कॉटिश के थे ये, स्कॉटिश के, स्कॉटिश के एक फेमस भूगर्भ शास्त्री थे, भूगर्भ शास्त्री थे जेम्स हटन महोदय। और जो ये एकरूपतावाद का सिद्धांत है ये जेम्स हटन ने दिया था सत्रह सौ पिचासी में। बट अगर इसको आगे बढ़ाने की बात की जाए तो उसको बढ़ाने वाले दो और नाम आगे आते हैं। वो दो नाम कौन-कौन से थे? एक तो था भाई आपका जॉन प्लेफेयर, एक पर्सनैलिटी तो ये थी जॉन प्लेफेयर, और दूसरी थी sir Charles, sir Charles Lyell. तो ये दो नाम भी आप याद रखोगे। तो एकरूपतावाद का सिद्धांत जेम्स हटन महोदय ने सत्रह सौ पिचासी में दिया था। बट अगर आपसे एग्जाम में पूछे कि एकरूपतावाद को सिद्ध-, जो एकरूपतावाद का सिद्धांत है जेम्स हटन के बाद उसको आगे किसने बढ़ाया, तो ये दो नाम आएंगे, या ऑप्शन में आपको एक नाम भी मिल सकता है, जॉन प्लेफेयर और सर चार्ल्स लॉयल। और ये जो जेम्स हटन थे ये कहाँ के थे? स्कॉटिश के थे और एक फेमस भूगर्भ शास्त्री थे। अब इसके अलावा ये जो जेम्स हटन महोदय थे इन्होंने एक और चीज़ की थी, इन्होंने एक और कंसेप्ट दिया था, वो कंसेप्ट भी आपका इसी थ्योरी से रिलेटेड है तो उसको भी पढ़ना पड़ेगा। तो जेम्स हटन की एक चक्रीय पद्धति की अवधारणा और इन्होंने दी थी, चक्रीय पद्धति की अवधारणा। ये एग्जाम में बहुत पूछी जाती है, most most important for PGT and NET. सीधा क्वेश्चन आता है, चक्रीय पद्धति की अवधारणा किसने दी? ऑप्शन में आपको खाली हटन भी मिल, मिल सकता है, जेम्स नहीं मिलेगा खाली, पर हटन जरूर खाली मिल सकता है। तो जेम्स हटन, तो आप पूरा नाम याद रखना। और इनकी एक फेमस लाइन भी थी जो कि हद से ज़्यादा फेमस हुई, और वो लाइन क्या थी? ना आदि का अंत है और ना अंत का भविष्य है। ठीक है, ना आदि का अंत है ना अंत का भविष्य। सीधी लाइन आती है एग्जाम में। ये लाइन, ये जो लाइन है वो किसने लिखी, किसने बोली, कुछ इसी तरीके से, या फिर ये किस, किसके द्वारा लिखी गई। तो ना आदि का अंत है ना अंत का भविष्य है। ये इनकी चक्रीय पद्धति से ही रिलेटेड लाइन थी जेम्स हटन महोदय की। तो जो जेम्स हटन महोदय थी उन्होंने एक शॉर्ट फॉर्म में छोटी सी लाइन और बोली थी, वर्तमान भूत की कुंजी है, वर्तमान भूत की कुंजी है। ये भी बहुत रिपीट होती है बार बार एग्जाम में। देखो ये जो इतना सा पोर्शन है ना, यहाँ से आपके तीन क्वेश्चन कवर हो रहे हैं जो कि आपके पीजीटी और नेट लेवल में यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। कई बार टीजीटी में भी डाल देता है, जैसे डी ट्रिपल एस भी है, आपको पता है वो थोड़ा हाई लेवल का पेपर कंडक्ट करते हैं, तो वो डाल देते हैं वर्तमान भूत की कुंजी है, ये किसका कथन है, इस तरीके से क्वेश्चन आता है। ना आदि का पता है ना, आ, ना आदि का पता है ना अंत का भविष्य है, या आदि का पता है आएगा भाई, ना आदि का पता है ना अंत का भविष्य है, ना आदि का अंत है, कोई सेम है ये, ठीक है। तो ना आदि का अंत है ना अंत का भविष्य है, ना आदि का पता है ना अंत का भविष्य है। तो ये लाइन भी किसकी थी? जेम्स हटन महोदय की। चक्रीय पद्धति की अवधारणा किसने दी? ये भी दी जेम्स हटन महोदय ने। तो इतना आपने पढ़ लिया। अब हम इसका जेम्स हटन के बारे में पढ़ेंगे कि इसने एकरूपतावाद के सिद्धांत में क्या कहा था और क्यों नीड पड़ी इसे एकरूपतावाद के सिद्धांत की। तो जो जेम्स हटन महोदय थे, एकरूपतावाद के सिद्धांत में उन्होंने कहा एक रूपतावाद यानी एक रूप। इनके अनुसार हमारी जो पृथ्वी है, हमारी पृथ्वी पर जो भी ऊंचावच हैं या जो भी फीचर्स हैं, फिजिकल फीचर्स, स्थलाकृतियाँ हैं, लैंड फॉर्म हैं, वो एक भूगर्भिक प्रोसेस और एक नियम के तहत बने हैं। यानी एक पूरा प्रोसेस लगा है उनको बनाने में, एक पूरा नियम बना है, एक नियम से वो मूवमेंट करते हैं। ऊपर यानी पर्वत बन रहे हैं तो नियम से ऊपर उठ रहे हैं, ठीक है, खाई बन रही है तो नीचे नियम से धंसती हैं। इनके अनुसार एक पूरा प्रोसेस चलता है, ठीक है, जेम्स हटन महोदय के अनुसार। और ये जो जितने भी हमारी पृथ्वी पर जितने भी फी-, फीचर्स हैं, ऐसा नहीं है कि वो एकदम से ऊपर आ गए हैं। भाई कोई पर्वत है तो ऐसा नहीं है कि वो एक साल में, दो साल में, पहले यहाँ कुछ नहीं था, पाँच साल में अब हमने देखा तो भाई यहाँ पे पर्वत खड़ा हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। जेम्स हटन के अनुसार, जेम्स हटन जी ये कहते हैं कि हमारी पृथ्वी पर जितने भी फीचर्स हैं वो इतिहास में भी थे, यानी इतिहास से लेकर आज तक एक लॉन्ग टर्म में धीरे-धीरे उनमें, अ, प्रोसेस हुआ है, धीरे-धीरे उन पे नियम लगे हैं और धीरे-धीरे उनने, उन्होंने मूवमेंट की है। तो उनकी, अ, तो जेम्स हटन जी कहते हैं कि ऐसा नहीं है कि ये जो ऊपर उठने की गति है या नीचे धंसने की जो फीचर्स की प्रक्रिया है, जो प्रोसेस है, वो एक जैसा है। वो ये भी नहीं कहते कि एक जैसा है, हो सकता है किसी काल में कोई पर्वत ज़्यादा तेज़ी से ऊपर उठा हो, किसी काल में कोई खाई ज़्यादा तेज़ी से नीचे धंसी हो और किसी में पर्वतों में कोई उठने की गति महसूस ही ना हुई हो। तो जेम्स हटन जी के अनुसार जो जितने भी हमारे प्राकृतिक यानी जो जितने भी हमारे नेचुरल फीचर्स हैं वो सभी के सभी फीचर्स ना तो एक जैसी गति से आगे बढ़ते हैं, ना ऊपर उठते हैं, ना ची-, नीचे धंसते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि वो शॉर्ट टर्म में ये सारी चीज़ें बन गई हैं, एक लॉन्ग टर्म में ये चीज़ें बनी हैं। इतिहास से लेकर आज तक सारे नियम, सारा जो प्रोसेस है वो क्रियाशील रहा है, काम करता रहा है और उसी के बाद हमारी पृथ्वी पर अलग-अलग प्रकार के फीचर्स आज हम देख रहे हैं। तो ये सब कुछ किसने कहा था? जेम्स हटन महोदय ने कहा था अपने एकरूपतावाद के सिद्धांत में। बिल्कुल इजी लाइन में बताऊँ ना तो वो ये कहना चाहते थे कि भाई आज जो आप पर्वत पहाड़ मैदान देख रहे हो ना, वो यूँ नहीं है कि एक साल में बन गए, दो साल में बन गए, वो करोड़ों अरबों सालों से बनते आ रहे हैं, धीरे धीरे ऊपर उठते आ रहे हैं पर्वत पहाड़। और जिसे आज आप जैसे हिमालय पर्वत देख रहे हो तो आपने पढ़ा, आप ज्योग्राफी के स्टूडेंट हो, आपको पता है आज जहाँ हिमालय पर्वत है पहले वहाँ टेथिस सागर था। तो टेथिस सागर धीरे धीरे नीचे से भूगर्भी, अ, जो प्रोसेस है वो हुआ, हमारी पृथ्वी वहाँ से टेथिस सागर वो ऊपर उठना शुरू हो गया और ऊपर उठते उठते आज एक पर्वत का रूप धारण कर लिया जिसे आप हिमालय पर्वत कहते हो। तो कहीं ना कहीं जेम्स हटन का एकरूपतावाद का सिद्धांत बिल्कुल करेक्ट लगता है, बिल्कुल ठीक लगता है और है भी ठीक, क्योंकि पर्वत पहाड़ मैदान पचास साल, सौ साल, बीस साल इनमें नहीं बनते, करोड़ों अरबों साल में कोई पर्वत बन रहा है, कोई खाई बनती है, ठीक है। हमारी पृथ्वी पर हाँ ये कह सकते हैं अगर अचानक से भूकंप आ गई, प्रलय आ गई, तब तो बात कुछ और है, तब तो अचानक से मूवमेंट होगी।
खाइयाँ फट जाएंगी या पर्वत जो भी कुछ होना है तो अचानक से होगा सब कुछ। बट यहाँ पर जो जेम्स हटन ने अपने एकरूपतावाद के सिद्धांत में बातें कही, वो एक Geomorphology में एक क्रांतिकारी विचार, एक क्रांतिकारी थ्योरी के रूप में आई। तो इसीलिए एकरूपतावाद के सिद्धांत को, जो जेम्स हटन का एकरूपतावाद का सिद्धांत है, वो Geomorphology के अंदर एक आधारभूत सिद्धांत माना जाता है। तो आप इसको याद रखना, ये एग्जाम में पूछा जाता है पीजीटी लेवल पर। निम्न में से कौन सा सिद्धांत भू आकृति विज्ञान में या Geomorphology के अंदर आधारभूत सिद्धांत के रूप में जाना जाता है? तो एक बेस का काम करता है ये Geomorphology के लिए एकरूपतावाद की थ्योरी, ठीक है, एक बेस का काम करती है, एक आधार का काम करती है। तो इनमें जो बातें कही थी ना जेम्स हटन महोदय ने, वो कहीं ना कहीं करेक्ट लगती हैं, ठीक लगती हैं। अब आपने पढ़ लिया कि भाई जेम्स हटन ने, अब ये चक्रीय पद्धति की अवधारणा ये भी इसी से रिलेटेड थी। कैसे कि जेम्स हटन कहते हैं कि एक फीचर्स बना उसके बाद दूसरे बनते रहते हैं, तो ये चक्र मतलब चलता रहता है, ठीक है भाई। धीरे धीरे पर्वत ऊपर उठा, अपरदन भी हो रहा है, नदियां निकल रही हैं, तो सब कुछ एक चक्र के रूप में होता रहता है। जैसे आपने रॉक सर्कल पढ़ा है, ठीक है, रॉक चक्र, चट्टानी चक्र, पहले आग्नेय आई, फिर अवसादी आई, फिर रूपांतरित, और उसके बाद फिर रूपांतरित दोबारा से आग्नेय में। तो इस तरीके जैसे ये सर्कल चलाना, उसी तरीके से जेम्स हटन भी कहते हैं हमारी पृथ्वी पर भी सब कुछ चक्रीय है, तो चक्र चलता रहता है। तो इसीलिए उन्होंने ये फेमस लाइन इस सिद्धांत में लिखी, ना आदि का पता है ना अंत का भविष्य है। ना तो हमें ज़्यादा डीपली इतिहास का ज्ञान है बिल्कुल एक एक चीज़ का, और ना हमें भविष्य का पता है कि क्या हो जाए। तो जो हमारे सामने आज वर्तमान में है वो क्या है, वो हमें भूत का दिया हुआ है, भूत की कुंजी है। यानी आज जो आप पर्वत पठार मैदान देख रहे हो वो आज नहीं बने हैं, वो हमारे कहाँ की हमें पास्ट से चीज़ें मिली हैं, भूत की कुंजी है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। चक्रीय पद्धति की अवधारणा किसने दी, ना आदि का पता ना अंत का भविष्य, ये किसने कहा, वर्तमान भूत की कुंजी किसने कहा, एकरूपतावाद का सिद्धांत किसने दिया। और आपको पीजीटी लेवल पर एक लाइन में ऐसे भी पूछ सकता है कि जो आ, किस सिद्धांत के अनुसार समस्त जो भूगर्भिक यानी हमारी पृथ्वी के अंदर की जो क्रियाएं हैं वो इतिहास से कार्य कर रही हैं और उनकी तीव्रता कभी भी एक जैसी नहीं रही थी और आज जिसे आप देख रहे हो, तो वो सिद्धांत कौन सा होगा, एकरूपतावाद का सिद्धांत। अब एकरूपतावाद का सिद्धांत तो दे दिया। अब देखो आपको पता है एक वैज्ञानिक सिद्धांत देता है तो दूसरा क्या करता है, उसकी आलोचना भी करता है, करता है ना। तो इसकी आलोचना के की थी जेम्स हटन ने, किसकी आलोचना की, आकस्मिकवाद की आलोचना की। एक सिद्धांत और आया था इसी की टक्कर में, वो सिद्धांत कौन सा था भाई, उसको भी थोड़ा सा पढ़ लो अगर एग्जाम में पूछ ले तो। आकस्मिकवाद का सिद्धांत, आकस्मिकवाद का सिद्धांत, ठीक है, आकस्मिकवाद का सिद्धांत ये एकरूपतावाद की बिल्कुल आलोचना के तौर पर सिद्धांत था। देखो एकरूपता, इसमें जेम्स हटन ने कहा भाई इतिहास से चीजें बनती आ रही है, पर्वत पहाड़ मैदान। आकस्मिकवाद यानी अचानक, आकस्मिक अचानक से, एकदम से, ठीक है। तो आकस्मिकवाद का जो सिद्धांत है इसकी भरपूर आलोचना की थी किसने? जेम्स हटन महोदय ने। जेम्स हटन जी कहते थे कि कैसे साबित करोगे आपकी पर्वत पहाड़ मैदान एकदम से ऊपर उठ गए और एकदम से आज हमें देख रहे हैं, ठीक है। तो ये तो हम साबित नहीं कर सकते। वैसे भी जब हम आ, ये कहें कि भाई पर्वत पहाड़ मैदान अचानक से तो काफ़ी लंबा टाइम इनकी मिट्टियों की जांच हुई, चट्टानों की जांच हुई, तो उनसे भी पता चलता है कार्बन फोर्टीन, सी फोर्टीन, ठीक है। इससे हमें पता चलता है कि कोई चीज़, कोई इतिहास से हमें जो पुरानी चीज़ें मिलती है, कोई बर्तन है, कोई मिट्टी है, कोई चट्टान का टुकड़ा है, वो कितना पुराना है, तो ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। सी फोर्टीन, कार्बन फोर्टीन। अब ये आकस्मिकवाद की सिद्धांत की आलोचना की थी किसने? जेम्स हटन ने। और इसकी आलोचना करने के बाद ही एकरूपतावाद का सिद्धांत दिया था जेम्स हटन महोदय ने। यानी आकस्मिकवाद का सिद्धांत नहीं आता तो शायद जेम्स हटन महोदय एकरूपतावाद के सिद्धांत को ना देते। तो आप समझ चुके हो अच्छी तरीके से कि क्या है एकरूपतावाद का सिद्धांत और आकस्मिक सिद्धांत। आकस्मिक सिद्धांत यानी अचानक से हमारी पृथ्वी पर प्रलय आई या जो कुछ भी हुआ, अचानक से घटनाएं घटी और फीचर्स अपने आप बनते चले गए, नेचुरल फीचर्स। जबकि इनकी आलोचना की किसने? जेम्स हटन ने। और उन्होंने कहा कि एक लंबे प्रोसेस के बाद आज आप जिस पर्वत पहाड़ मैदानों को देख रहे हैं, काफ़ी लॉन्ग टर्म के बाद उनका निर्माण हुआ है, बहुत सारे नियम लगे हैं, बहुत सारे प्रोसेस हुए हैं, उसके बाद आज आप उसे देख पा रहे हो। तो ये सारी चीज़ें थी भाई जेम्स हटन के एकरूपतावाद के सिद्धांत में। तो I think आपको क्लियर हो गया है कि जेम्स हटन के एकरूपतावाद का सिद्धांत क्या था, कैसा था। फिर भी कोई डाउट रहे तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। और भाई पीजीटी और नेट का Paid course लेना चाहते हो तो अचीवर्स अकेडमी app ज्वाइन करें। और इसके साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करो टाइम से, लाइक शेयर भी, ठीक है, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए have a nice day.
Thank you for watching.